हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, जब भी हम SBI bank में हम अपना सेविंग अकाउंट ओपन कराते हैं तो वहां पर हमसे 1000 रुपये इंश्योरेंस के काट लिए जाते हैं। अब वो इंश्योरेंस किस तरीके से काम करता है या फिर हमारा वो इंश्योरेंस ख़त्म हो गया है तो क्या हम उसे घर बैठे ऑनलाइन कर सकते हैं। इसी के साथ में अगर हम उस इंश्योरेंस को नहीं करवाते हैं तब क्या हम उस खाते को खुलवा सकते हैं कि नहीं खुलवा सकते हैं। आज की इस video में इन सवालों के जवाब हम जानने वाले हैं, तो चलिए video शुरू करते हैं। तो स्क्रीन आपको बराबर में शो हो रही है तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है इंश्योरेंस, ठीक है। इस पर हम सिंपली क्लिक करते हैं। अब ये चीज़ आप किस तरीके से देख सकते हैं, सबसे पहले जब भी आपने SBI में अपना खाता खुलवाया होगा, वहाँ पर ATM card लिया होगा, आप उस ATM card से SBI की जो YONO application है प्ले स्टोर से डाउनलोड करके और अपने मोबाइल में रजिस्ट्रेशन करके और आप इसे यूज कर सकते हैं और इसके बहुत सारे बेनिफिट ले सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ में अगर आपके पास ATM card नहीं है तो आप बैंक से भी जाकर और KYC यानी कि OTP के जरिए वेरिफिकेशन करा के और अपने मोबाइल में इसे एक्टिव करवा सकते हैं। तो ये तो थे कि YONO application के दो तरीके जो कि आप अपने फ़ोन में इसे शुरू कर सकते हैं। अब सबसे पहला सवाल आ जाता है कि जो कि हमें 1000 रुपये लेकर बैंक वाले और हमें जो 20 लाख का यहाँ पर बीमा देते हैं यानी कि इंश्योरेंस देते हैं, आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है कंग्रेचुलेसन, ठीक है। कहने का मतलब है जो आपका इंश्योरेंस है वो अभी यहाँ पर एक्टिव नहीं है, अगर आपको इस तरीके से देखने को मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पर बताया गया है कवर ऑफ अप टू यानी कि 20 लाख यानी कि 20 लाख रुपए का आपको यहाँ पर कवर इंश्योरेंस, यानी कि अगर आप कभी भी गाड़ी चला रहे हैं या फिर किसी भी कारणवश आपकी एक्सीडेंट में सही या फिर किसी भी तरीके से आपकी मुक्ति हो जाती है, ठीक है, एक साल के अंदर अंदर, ठीक है, तो ऐसे में आपको जिस किसी को भी आपने नॉमिनी रखा होगा, ठीक है, घर में परिवार में किसी को भी नॉमिनी रखा होगा। नॉमिनी का मतलब होता है अगर आपकी जो भी संपत्ति है, ठीक है, और आपको अचानक से कुछ हो जाता है या फिर आप एक्सपायर हो जाते हैं तो जो भी संपत्ति उसी को ही मिलेगी जिसके लिए आपने नॉमिनी रखा होगा। नॉमिनी का सिर्फ यही मतलब होता है, ठीक है। तो ये उसे 20 लाख रुपए मिल जाएगा, ठीक है, अगर आपको अचानक से कुछ हो जाता है तब। अगर आपने खाता खुलवा रखा है और आपको यहाँ पर इंश्योरेंस मिला हुआ है और आपने इंश्योरेंस यहाँ पर ले रखा है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको 20 लाख रुपए है जिसके भी आपने नॉमिनी रखा होगा उसे वो 20 लाख रुपए मिल जाएगा। इसका ये मतलब होता है। आप सबसे पहले बात समझ लेते हैं कि जब भी हम अगर सेविंग अकाउंट SBI में ओपन कराते हैं तो हम इस इंश्योरेंस को नहीं लेते हैं, ठीक है, तब क्या हमें जो हमारा खाता है वो खुलेगा कि नहीं खुलेगा। देखो तो ऐसा इंश्योरेंस को लेकर इसमें कुछ भी नहीं बताया गया है, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि जो बैंक के कर्मचारी होते हैं कि उनके ऊपर ये प्रेशर होता है कि जो भी बैंक खाता खुलवा रहा है सेविंग अकाउंट, ठीक है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर इंश्योरेंस देना ही देना है, ठीक है, ताकि कभी भी कुछ हो भी जाए तो उसका भी इसमें फायदा है। और पॉलिसी के हिसाब से जो भी इंश्योरेंस है, ठीक है, उनका इंश्योरेंस भी बिकता जाता है, तो उनकी भी यहाँ पर कमाई काफ़ी अच्छी खासी हो जाती है। तो इसका सिर्फ यही मतलब होता है। तो उन लोगों के ऊपर प्रेशर होता है, तो इसलिए वो आपको यहाँ पर ये ऑफर करते हैं, ठीक है। और इसे नहीं करवाना चाहते हैं आप तो नहीं भी करवा सकते हैं, ठीक है। आप उनसे बोल सकते हैं कि हमें इंश्योरेंस नहीं चाहिए, ठीक है। अगर वो चाहेंगे तो आपका खाता खोल देंगे बिना इंश्योरेंस का, वरना आपका इंश्योरेंस आपको लेना ही होगा, ठीक है। तो अगर अब बात आ जाती है कि अगर हमारा जो इंश्योरेंस है वो एक्सपायर हो जाता है तो क्या हम उसे एक्टिव करा सकते हैं? जी हाँ, अगर आपका एक्सपायर हो जाएगा तो आपका भी कुछ इसी तरीके से देखने को मिलेगा। हम यहाँ पर बाय now पर सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अपनी ईमेल आईडी डालेंगे, नॉमिनी डिटेल डालेंगे। नॉमिनी डिटेल का मतलब होता है जो कि मैंने आपको बता दिया है, अगर आपको कभी भी कुछ हो जाता है तो ये नॉमिनी जिसको भी आपने यहाँ पर रखा है उसी को ही वो पैसा मिल जाएगा, ठीक है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालना है, जो भी डेट ऑफ बर्थ है, और उसके बाद में आपको यहाँ पर यानी कि रिलेशन क्या है उससे, ठीक है, जैसे कि हस्बैंड है, डॉटर है, फादर है, ग्रैंड फादर है, ग्रैंड मदर है, हस्बैंड है, और यहाँ पर मदर, सिस्टर, वाइफ या फिर कोई ऑथर है, ठीक है, तो वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद में हम नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। के सामने कुछ इस तरीके से आएगा। अपनी यहाँ पर हाइट डालेंगे, कै फीट है, जैसे कि 5 फीट, और यहाँ पर पॉइंट, या फिर आप यहाँ पर पॉइंट में नहीं आ रही है, आपको वैसे ही आ रही है, ठीक है, जैसे कि 6 है या फिर जितनी भी है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में इंच यहाँ पर आ जाएगी 6 इंच, ठीक है। यहाँ पर वजन कितना है 62, ठीक है। और उसके बाद में आपको यहाँ पर मिल रहा है व्यू डिटेल, ठीक है। जैसे कि अगर आपको किसी भी तरीके की यहाँ पर बीमारी है तो आप उसके बारे में यहाँ पर बता सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर हार्ट से रिलेटेड है तो वो भी आप यहाँ पर बता सकते हैं, या फिर कोई अन्य तरीके की कोई भी बीमारी है तो वो आप यहाँ पर बता सकते हैं, जैसे कि हृदय, फेफड़ा या फिर अन्य कोई ग्रंथि है, गुर्दा वगैरह, तो वो भी आप इसमें दे सकते हैं उसका जवाब, जैसे कि यस या फिर नो में, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर देनी होंगी और सबमिट कर देंगे इन सारे ऑप्शंस को ऑन करके। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है 20 लाख रुपए का जो कि लाइफ इंश्योरेंस कवर है, और आपको यहाँ पर बेसिक प्रीमियम है जो कि 240 रुपए है, और जीएसटी लगाकर आपको 43 रुपए है, और आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है 283.20, ठीक है, टोटल अमाउंट, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है जो भी आपका पैसा काटना है जिस अकाउंट से, वो अकाउंट आप यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद में आपको रेफरल कोड है तो डाल देना है, नहीं है तो आपको इस पर सिंपली टिक करना है और पे नाउ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप सिर्फ इतना काम करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP जाएगा। वो OTP जाने के बाद आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद आपका जो पेमेंट है वो आपके bank account से कट जाएगा। कटने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा 20 लाख रुपए का आपको इंश्योरेंस कवर बीमा, ठीक है, जो कि आप यहाँ पर बहुत ही आराम से देख सकते हैं इंश्योरेंस ऑप्शन में जाकर। तो इस तरीके से आप यहाँ पर इंश्योरेंस कर सकते हैं अगर आपका एक्सपायर हो गया है। और इसी के साथ में आपको ये भी पता चलेगा कि अगर हम इंश्योरेंस नहीं करवाते हैं तो हमारा खाता खुलेगा कि नहीं खुलेगा। तो चलिए मैं आपको बता दूं कि आपका खाता खुल जाएगा अगर आप इंश्योरेंस भी नहीं करवाते हैं तब भी, ठीक है। पर कुछ जो बैंक कर्मचारी होते हैं उनके ऊपर कुछ प्रेशर होता है, तो वो आपसे बोलते हैं कि आप इनके बिना, यानी कि बिना इंश्योरेंस के बिना आप खाता यहाँ पर नहीं खुलवा सकते हैं। इसी के साथ में आपको ये भी पता चल गया कि अगर इंश्योरेंस करवाते हैं तो हमें आखिर कितने का यहाँ पर फ़ायदा मिलेगा और कब जाकर फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। यानी कि अचानक से अगर आपकी मुक्ति हो जाती है या फिर किसी भी कारणवश बस आप एक्सपायर हो जाते हैं तब आपकी फैमिली को ये 20 लाख रुपए यहाँ पर मिल जाएंगे, जिसके भी लिए आपने नॉमिनी रखा होगा। तो आपको 1000 रुपये यहाँ पर पे करने होते हैं, ठीक है। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।